सुप्रभात दोस्तों, मेरा नाम है स्नेहाशीष पाढ़ी, आपको इस वीडियो लेक्चर में स्वागत करता हूँ। तो फिर हम इस वीडियो लेक्चर में क्या पढ़ेंगे, जो कि रह गया था economic cause, military grievance and political causes. कौन सा कॉजेस है? ये सारा 1857 जो कि रिवोल्ट हुआ था India में, फर्स्ट इंडिपेंडेंट वॉर भी माना जाता है, उसका डिफरेंट कॉजेस है, हम डिस्कस कर चुके थे। लेकिन हम इस वीडियो में खाली इकोनॉमिकल कॉज, मिलिट्री कॉज और military grievance and political cause का डिस्कशन करेंगे। अगर देखें इकोनॉमिकल कॉज में कौन सा जाता है, अगर जब British एडप्टेशन हुआ था, जब British अपना योगदान दे रहा था भारत में, अपना शासन भार संभाल रहा था, तब क्या हुआ था, फार्मर्स को, जो कृषक फार्मर्स को एक्स्ट्रा बर्डन मीन्स अपना टैक्सेस बहुत ज़्यादा कर देते थे, लेकिन उनका प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा कम होता था। क्यों? कंपनी का एस्टेब्लिशमेंट से, new machinery means art means new technology से उनका योगदान नहीं चल रहा था, उनका रोज़ का कारोबार नहीं चल रहा था। इसी दौरान वो फ्री ट्रेड इम्प्लीकेशन जो कि है वो, आ, वो अपना योगदान नहीं दे पाते थे अपने ट्रेडिंग में। ठीक है, समझ आ गया मैं क्या बोलना चाहता हूँ। तो इसी दौरान वो क्या हुआ, इकोनॉमिकल का डिप्लेशन हुआ और इकोनॉमिकल का भी इकोनॉमी एक भी बहुत बड़ा कॉज है जिससे 1857 रिवोल्ट का मेन पॉइंट ऑफ ऑब्जर्वेशन भी माना जाता है। अगर देखें next military grievance, military grievance में क्या है, the extension of British dominion in India had adversely affect the service condition. इसका मतलब यह है कि जो कि मिलिट्री है, मिलिट्री का ग्रीवेंस जो है, मिलिट्री का जो पेमेंट है वो क्या करते थे, वो नहीं देते थे, उसके बदले उनको एक्स्ट्रा बर्डन दे देते, उनका एक्स्ट्रा वर्क करने के लिए दे देते थे। और उससे क्या होता था, वो डिफरेंट काइंड्स ऑफ एक्ट का फिर फॉर्मुलेशन कर देते थे, जो कि जैसे कि हम जानते हैं जनरल सर्विस एनलाइटमेंट एक्ट, उसके बाद पोस्ट ऑफिस एक्ट। इससे क्या होता है, एक, एक सिपाही को कंपलसरी सी क्रॉस करना पड़ता है। उसके बाद postage facility for facility for them, so उनके पोस्टेज की uh, जो, जो सिपाही जो कि मिलिट्री है एक जगह से दूसरी जगह आ गया तो फिर वो अपना संपर्क कैसे तोड़ सकता है। तो इसी दौरान वो पोस्टेज एक्ट भी लागू किए थे। एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट कॉज भी था, क्योंकि वो पोस्टेज एक्ट में अपना मेल डिलीवरी एग्जैक्ट टाइम में नहीं हो पाता था। तो फिर ये भी एक पॉइंट रीजन है ताकि 1857 का main cause revolt means main cause of revolt of 1857 भी माना जाता है, जो कि मिलिट्री ग्रीवेंस में जाता है। अगर देखें अगर देखें तो पॉलिटिकल कॉज, पॉलिटिकल कॉज क्या है? The last major extension of British Indian territory time of Dalhousie. तो कब हुआ था ये सारा? डलहौसी के समय, जो कि गवर्नर जनरल है वो डलहौसी के समय, जो कि successor of Banda Bahadur Shah two would have to leave the Red Fort. इसका मतलब है वो जब हार गए थे, मीन्स पॉलिटिकल कॉज का मेन रीज़न क्या है 1857 का, 1847 या फिर 1857 का रिवोल्ट, वो है कि Dalhousie announced 19 that the successor of Bahadur Shah, जो कि मुगल एम्पायर है, वो क्या है, उनको फोर्स किया गया है रेड फोर्ट से बाहर निकालने के लिए। उसके बाद the excision of Bhagat and Udaipur were however cancelled and they were restored to the ruling houses. When Dalhousie want to apply the doctrine of lapse, doctrine of lapse किससे माना जाता है? अगर एक उनका वारस नहीं है तो वो वारस मीन्स उस राजा का सारा संपत्ति, उस राजा का सारा प्रॉपर्टी कंपनी के नाम हो जाएगा, वही है डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। उसके बाद Karuni Rajputan who has overruled by the court of directors. So अगर देखें दिल्ली में बहादुर शाह, जनरल बख्त खान, दिल्ली में Qasim chief adviser of Bahadur Shah, Lucknow में बेगम हजरत महल, उसके बाद बिजरिस उकदार, Ahmadullah, Ahmadullah adviser of ex Nawab Awadh, वो सारा different kinds of ruling rulers थे India का, India में जब ये घटन मीन्स British का शासन चल रहा था। अगर देखें तो कानपुर में कौन-कौन था? कानपुर में था नाना साहिब, राव साहब नेफ्यू ऑफ नाना, Tantia Tope, Azmatullah Khan adviser of Nana Sahib, Jhansi में रानी लक्ष्मीबाई, बिहार में अगर देखें तो कुनार सिंह एंड अमर सिंह, इलाहाबाद में जो कि 1857 का रिवोल्ट में योगदान भी माना जाता है उन सभी को। उसके बाद फिरामुजुल्ला, उसके बाद फखरुद्दीन तुजबल अकबर खान, बिजनुन खान, मोहम्मद खान, उसके बाद है अब्दुल अली खान, खान बहादुर खान, फिरोज शाह, तांतिया टोपे ग्वालियर से और कानपुर से, आसाम से है, आसाम से है कंदरी सिंह, मन, मनि, मनियारम कट, सुरेंद्र शाह जो कि उड़ीसा से, कुल राज प्रताप सिंह। वो सारा पॉलिटिकल रीजन है। किसका पॉलिटिकल रीजन? ये सारा पॉलिटिकल रीजन है 1857 का रिवोल्ट की। ठीक है, आशा करता हूँ कि आप।